नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय। मैं डॉक्टर सीमा शर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ हमारे इस विशेष कार्यक्रम DHAMMA DEEP में, जिसमें हम प्रतिदिन चर्चा कर रहे हैं पाली सूत्रों पर आधारित तथागत बुद्ध के जीवन चरित्र पर। साथियों, पिछले भाग में हमने चर्चा की थी दीर्घ निकाय के महापरिनिर्वाण सूत्र पर आधारित तथागत बुद्ध के महापरिनिर्वाण से एक वर्ष पूर्व की कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में। इनमें विशेष रूप से हमने चर्चा की थी वज्जियों पर आक्रमण की भावना से मगध के राजा अजातशत्रु अपने एक मंत्री को तथागत बुद्ध के पास सलाह लेने भेजता है। इसके उत्तर में तथागत बुद्ध सात अपरिहार्य धम्म की देशना देते हैं। इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम चर्चा करेंगे कुछ अन्य महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में, जिनमें विशेष रूप से सारिपुत्र और सिंहनाद की घटनाएं शामिल हैं। साथ ही हम चर्चा करेंगे तथागत बुद्ध द्वारा पाटली गांव के गृहस्थों को शील और सदाचार पर दी गई कुछ महत्वपूर्ण देशनाओं के बारे में। और साथ ही हम चर्चा करेंगे पाटली गांव के शहर में रूपांतरण और तथागत बुद्ध की भविष्यवाणी के विषय में भी। इस विषय पर महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए हमारे मध्य उपस्थित हैं भंते कुशल सुमन जी। आपने बुद्ध दर्शन में उच्च शिक्षा प्राप्त की है तथा आपको अनेक सम्मानों से सम्मानित किया गया है। इसके साथ ही आपने विभिन्न मंचों पर बुद्धिज्म पर अपने विचार भी प्रस्तुत किए हैं। तो हम स्वागत करते हैं भंते कुशल सुमन जी का। भंते जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। सर्वप्रथम मेरे आचार्य श्री के पुण्य चरणों में कोटि कोटि नमन हो, फिर मेरे उपाध्याय भंते के पुण्य चरणों में कोटि कोटि नमन।
भंते जी, पुनः आपका स्वागत है इस कार्यक्रम में। जैसा कि आप जानते ही हैं, आप निरंतर इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं और आपके समक्ष यह कार्यक्रम बढ़ रहा है। तो आपको यह भी जानकारी है ही कि हमारे दर्शक हमें विभिन्न रूपों में अपने प्रश्न, संदेश और सुझाव भेजते हैं। आज भी हमें कई तरह से प्रश्न प्राप्त हुए हैं, जिसमें ईमेल पर, व्हाट्सएप पर भी है। यह प्रश्न हमें व्हाट्सएप से प्राप्त हुआ है। हमारे कई दर्शक जानना चाहते हैं कि तथागत बुद्ध की सात अपरिहार्य देशनाएं क्या हैं। कृपया इस विषय पर संक्षिप्त जानकारी हमारे दर्शकों को प्रदान करें।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका सीमा जी।
हमारे एक दर्शक जानना चाहते हैं तथागत बुद्ध द्वारा दी गई सात अपरिहार्य धम्म की देशना के विषय में। तो वो इस प्रकार है, जब बुद्ध राजगृह में उपस्थित थे उस समय वहाँ का जो राजा है, उस मगध देश का राजा अजातशत्रु, उसके मन में वज्जी देश को वज्जी देश पर आक्रमण करने का विचार आता है और इस बदले की भावना से, क्रोध की भावना से वे अपने एक मंत्री जिसका नाम वस्सकार है, अपने मंत्री को तथागत बुद्ध के पास भेजता है सलाह लेने के लिए। जब मंत्री तथागत के पास पहुंचता है और राजा का संदेश देता है तथागत बुद्ध को, तो तथागत बुद्ध आनंद से इन सात विषयों पर चर्चा करते हैं या उन्हें आदेश देते हैं, देशना देते हैं। तो ये सात बातें क्या होती हैं? ये सात बातों को ही अपरिहार्य धम्म कहा गया है। तो सर्वप्रथम बात तथागत बुद्ध ने ये बताई कि वज्जी लोग जो हैं समय समय पर बैठक लगाए करते हैं, समय समय पर मिला करते हैं, तो इसी कारण उनकी समृद्धि होती रहेगी, उनका कभी गिरावट नहीं होगा। और दूसरी बात फिर तथागत आनंद से कहते हैं कि वज्जी लोग हमेशा एक मत हो उठते हैं, एक मत हो बैठते हैं और एक मत हो अपने सारे कर्तव्य करते हैं। इसी कारण भी उनकी कभी गिरावट नहीं होगी, उनकी सिर्फ समृद्धि होगी। और तीसरी बात तथागत बताते हैं कि जो वज्जी देश का संविधान है, वे अपने संविधान के विरोध में कोई ऐसा कानून लागू नहीं करते जो लोगों के अहित में हो, और जो पहले से ही चलते आ रहे हैं कानून हैं कहीं लंबे समय से, उसका भी वे कड़ाई से पालन करते हैं। तो इस कारण भी वज्जियों की हानि नहीं होगी, उनकी सिर्फ समृद्धि होगी। और फिर तथागत तीसरी बात के बाद चौथी बात इस प्रकार से बतलाते हैं, वज्जी लोग अपने बुजुर्गों का बहुत ही अच्छे रूप से आदर करते हैं, सत्कार करते हैं, ख्याल रखते हैं। इस वजह से भी उनकी कभी हानि नहीं होगी, उनका कभी गिरावट नहीं होगा, सिर्फ समृद्धि होगी। और पांचवी बात तथागत बुद्ध आनंद से कहते हैं, वज्जी लोग कभी महिलाओं का बलात्कार नहीं करते और उनका अपहरण नहीं करते। इसी कारणवश भी उनकी कभी हानि नहीं होगी, उनका कभी गिरावट नहीं होगा, सिर्फ समृद्धि होगी। और छठवीं बात फिर तथागत बुद्ध आनंद से कहते हैं, वज्जी लोग सिर्फ अपने गांव के ही नहीं, शहर के ही नहीं, बल्कि समस्त देश के जितने भी मंदिर हैं उनकी बहुत श्रद्धा से उनकी देखरेख करते हैं। तो इस कारणवश भी उनकी समृद्धि होगी, कभी गिरावट नहीं होगी। और अंत में सातवीं बात तथागत आनंद से कहते हैं, इस वज्जी देश की सीमा पर तैनात जो सैनिक हैं उनको खास प्रकार से आदेश दिए गए थे कि अगर कोई पड़ोसी देश से कोई अरहंत भिक्षु वज्जी देश में आना चाहे तो वे उस अरहंत भिक्षु को नहीं रोकेंगे और साथ ही उनको सुरक्षा प्रदान करेंगे। तो इस प्रकार से जो पड़ोसी देश के अरहंत हैं वे वज्जी देश में आ सकते हैं और जो वज्जी देश में पहले से रह रहे अरहंत हैं उनका भी बड़े आदर से, सत्कार से उनकी सेवा की जाएगी। तो इस कारणवश भी वज्जियों की कभी हानि नहीं होगी, उनकी सिर्फ समृद्धि होगी। तथागत बुद्ध ने ये सात बातों की देशना आनंद को दी और आनंद के द्वारा ये बात वस्सकार तक पहुंची और वस्सकार उस समय वहीं पर उपस्थित थे। तो आशा करता हूं दर्शक, मैंने आपके प्रश्न का समाधान कर दिया है। नमो बुद्धाय।
भंते जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने तथागत बुद्ध की सात अपरिहार्य देशनाओं पर महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों को प्रदान की। अब हम आज के मुख्य विषय की ओर आते हैं, जो कि सारिपुत्र की सिंहनाद जिसमें शामिल है। साथ ही हम चर्चा करेंगे तथागत बुद्ध द्वारा पाटिली गांव के गृहस्थों को शील और सदाचार पर दी गई कुछ महत्वपूर्ण देशनाओं के बारे में। इसके साथ साथ हम यह भी चर्चा करेंगे कि पाटली गांव के शहर में रूपांतरण की और तथागत बुद्ध की भविष्यवाणी की भी। कृपया इस विषय पर हमारे दर्शकों का मार्गदर्शन करें भंते जी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका सीमा जी। दर्शकों, हम पिछले दो एपिसोड से तथागत बुद्ध के जीवन के अंतिम वर्ष की कुछ घटनाओं के बारे में चर्चा कर रहे हैं और ख़ास करके हमने पिछले दो एपिसोड्स में देखा कि किस प्रकार तथागत बुद्ध राजगृह में सात अपरिहानि धम्म की देशना देते हैं और फिर हमने ये देखा कि इस देशना के बाद तथागत बुद्ध राजगृह से निकल के अम्बलठिक गांव में आते हैं। अम्बलठिक गांव में आके वहाँ के भिक्षुओं को, वहाँ के गृहस्थ उपासकों को, उपासिकाओं को धम्मदेशना देते हैं और फिर अम्बलठिक गांव से तथागत बुद्ध नालंदा के पास एक आम का बगीचा था जिसका नाम पावरिक था, वहाँ पे ठहरते हैं और वहाँ पे भी इसी प्रकार अपने भिक्षुओं को, गृहस्थ उपासक उपासिकाओं को धम्मदेशना देने के बाद तथागत वहाँ से निकलकर पाटली गांव में आते हैं। तो आज का एपिसोड जो हमारा इस पाटली गांव की एक घटना पे निर्धारित है।
तथागत अपने भिक्षु संघ के साथ पाटली गांव पहुंच जाते हैं। पाटली गांव पहुंचने के बाद वहाँ के जो गृहस्थ उपासक होते हैं, उपासिकाएं होती हैं, वे तथागत और उनके भिक्षु संघ के समक्ष जाते हैं, उनसे आदरपूर्वक निवेदन करते हैं और कहते हैं, तथागत अगर आप अनुमति दें तो हम आपके और भिक्षु संघ के रहने का प्रबंध करना चाहते हैं, अर्थात विश्राम गृह का प्रबंध करना चाहते हैं। तो तथागत ने हमेशा की भांति शांति से मुस्कुरा के अपनी स्वीकृति दे दी। वहाँ से उठकर चले जाते हैं ये गृहस्थ उपासक उपासिकाएं और एक विश्राम गृह की प्रबंध करने लग जाते हैं। प्रबंध के दौरान वे नाना प्रकार के आसनों को बिछा देते हैं, पानी के मटके को रख देते हैं, दिए को रख देते हैं, उसमें घी डाल के, तेल डाल के, ताकि वे सारी रात जलता रहे। इस प्रकार से जब प्रबंध हो जाता है तो वे तथागत के समक्ष जाते हैं और कहते हैं, तथागत आपके लिए और भिक्षु संघ के लिए विश्राम के लिए एक गृह का निर्माण या प्रबंध कर दिया गया है, आप कृपया करके जैसा ठीक समझे वैसे करें। तथागत अब वहाँ से उठकर ये जो विश्राम गृह है इसमें अंदर आने से पहले अपने पैरों को धो लेते हैं। पैरों को धो के अंदर जब विश्राम गृह के अंदर जाते हैं तो इस विश्राम गृह के बीचों बीच एक स्तंभ था, स्तंभ की ओर अपनी पीठ सटाकर बैठ जाते हैं, पूर्व दिशा की ओर मुख करके। और फिर तथागत के बैठने के बाद भिक्षु संघ धीमे धीमे एक एक करके अंदर आते हैं और तथागत के पीछे जाकर पश्चिमी दिशा की ओर अपनी पीठ सटाकर दीवार से तथागत के पीछे बैठ जाते हैं और उनका मुख पूर्व दिशा की ओर होता है। और इसके बाद जो गृहस्थ होते हैं वे भी एक एक करके आते हैं और पश्चिमी दिशा की ओर अपना मुख करके बैठ जाते हैं। उनके सामने तथागत और भिक्षु संघ विराजमान होते हैं। अब अब इसके बाद तथागत ने इन गृहस्थ उपासक और उपासिकाओं को धम्मदेशना देना शुरू किया। कहा गृहस्थ उपासक और उपासिकाओं से कि कोई व्यक्ति जो शील और सदाचार का जीवन नहीं जीता, अर्थात कहें तो दुराचारी होता है, उसे इन पांच बातों की खतरों का सामना करना पड़ सकता है, पांच बातों के खतरों का जोखिम उठाना पड़ सकता है। तो सर्वप्रथम तथागत कहते हैं उन गृहस्थ उपासक और उपासिकाओं से, जो व्यक्ति दुराचारी होता है वे लापरवाही के कारण अपने धन की बड़ी हानि करता है। और फिर कहते हैं, जो व्यक्ति दुराचारी होता है वे अपना नाम स्वयं खुद से बदनाम करता है। फिर कहते हैं, जो व्यक्ति दुराचारी होता है, शील सदाचार का जीवन नहीं जीता, वे मूर्छित अवस्था में मरता है। फिर कहते हैं, ये जो दुराचारी व्यक्ति होता है, जिस किसी सज्जनों की सभा में जाए तो वहाँ पर उसका आत्मविश्वास का अभाव रहता है, कमी रहती है, वह आत्मविश्वास से उस सभा में प्रवेश नहीं कर पाता। और फिर कहते हैं, जो दुराचारी होता है, शील सदाचार का जीवन पालन नहीं करता, वे व्यक्ति मरने के बाद दुखद गंतव्यों में उत्पन्न होता है, अर्थात कहें तो आ, या तो पशु योनि में या तो नरक योनि में उत्पन्न होता है। और फिर इसके विपरीत देशना देते हुए कहते हैं, जो व्यक्ति शील सदाचार का जीवन जीता है, अर्थात दुराचारी नहीं होता, वे अपने परिश्रम से बहुत धन की अर्जित करता है, बहुत सारे धन को अर्जित करता है। ऐसा व्यक्ति जो शील सदाचार का जीवन जीता है, वे अपने नाम को खूब सुप्रसिद्ध करता है, लोगों के बीच में उसकी खूब प्रशंसा होती है। फिर कहते हैं, वे व्यक्ति जो शील सदाचार का जीवन जीता है, वे जिस किसी भी सभा में जाए खूब आत्मविश्वास से जाता है। फिर कहते हैं, ऐसा व्यक्ति सजग होकर मृत्यु को प्राप्त होता है, मूर्छित अवस्था में नहीं। और फिर कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति जो शील सदाचार का जीवन जीता है, वे सुखद गंतव्यों में उत्पन्न होता है मृत्यु के बाद, जैसे कि स्वर्गलोक। तो इस प्रकार जब तथागत बुद्ध ने इन पांच बातों की धम्मदेशना दी उन गृहस्थ उपासकों को, उसके बाद रात के कहीं अंधेरे होने तक वे नाना प्रकार से इन उपासक उपासिकाओं को धम्मदेशना देने के बाद उनको वहाँ से जाने के लिए अनुमति देते हैं। जब ये गृहस्थ उपासक उपासिकाएं चले जाते हैं उस विश्राम गृह से, तथागत स्वयं उठकर एक शून्यागार में चले जाते हैं और सारी रात ध्यान साधना में बिताते हैं।
और जब ये ध्यान साधना में बिता रहे थे तो उस समय इस पाटली गांव में और उसके आसपास एक शहर का निर्माण किया जा रहा था और इस निर्माण की देखरेख मगध देश के दो मंत्री कर रहे थे। एक मंत्री का नाम था वस्सकार, जो मैंने आपको पहले ही बताया इस वस्सकार मंत्री के बारे में पिछले एपिसोड में, और दूसरे मंत्री थे सुनीध। तो ये दो मंत्री सुनीध और वस्सकार मिलके एक नए शहर का निर्माण करवा रहे थे पाटली गांव के आसपास। जब ये निर्माण कर रहे थे तो देवताओं के यजमान तब वहाँ के खेतों में विचरण कर रहे थे। वो जो पाटली गांव था उसके आसपास जो खेत थे उस खेत में देवताओं के यजमान विचरण कर रहे थे। उनमें से जो सबसे पराक्रमी देवता थे वे आ, वे शक्तिशाली राजाओं और मंत्री के मन को प्रभावित कर रहे थे ताकि वे अपने शहरों का निर्माण उस जगह पर करें जहां पर ये पराक्रमी देवता विचरण कर रहे हैं। और फिर औसत दर्जे के देवता, उन्होंने औसत दर्जे के राजाओं और मंत्रियों को प्रभावित किया ताकि उनकी उनके विचरण स्थान पे ही इन राजाओं का शहर का निर्माण हो। और जो छोटे दर्जे के देवता थे उन्होंने छोटे दर्जे के राजाओं का और उनके मंत्रियों का मन को प्रभावित किया ताकि ये जो शहर का निर्माण है छोटे देवताओं के विचरण स्थान पर हो। अब तथागत शून्यागार में बैठ के ध्यान साधना में थे, तो ये सारी वारदात को तथागत अपने दिव्य दृष्टि से देख पा रहे थे। तो तथागत ने जब दिव्य दृष्टि से ये देखा तो अगले दिन जब सवेरे हुई तो तथागत ने आनंद को बुला के पूछा, आनंद, यहाँ पे ये जो शहर का निर्माण है ये कौन करवा रहा है? तो आनंद जवाब देते हैं, कहते हैं, तथागत, इस शहर का जो पाटली गांव के आसपास जो शहर का निर्माण का काम चल रहा है, इसको जैसे कि माना जाए तो सुनीध और वस्सकार जो मगध देश के दो मंत्री हैं, इनकी देखरेख में शहर का निर्माण हो रहा है। तो तथागत आनंद से कहते हैं, आनंद, ऐसा लगता है जैसे सुनीध और वस्सकार को साक्षात तावतिंसा के देवताएं आके उनको सलाह दे रहे हैं कि किस जगह पे किस शहर का निर्माण करना हो। इतना भव्य है ये। और इसके बाद तथागत कहते हैं, सभी प्रकार के अध्यात्म और व्यापारिक केंद्रों में पाटलिपुत्र शहर उन सब में बड़ा स्थान प्राप्त करेगा, जहां पर ढेरों मात्रा में धन होगा, सोना होगा। ये पहली बार था तथागत बुद्ध ने इस जगह का नाम, जो पाटली गांव के आसपास जो शहर का निर्माण हो रहा था, उसको तथागत बुद्ध ने पहली बार था जब पाटलिपुत्र के नाम से संबोधित किया। दर्शकों, मैं आपको यहाँ पे एक विशेष सूचना देना चाहता हूँ। ये जो पाटलिपुत्र है, पाटलिपुत्र हमें अ, अगर जिस किसी ने भारत की प्राचीन इतिहास को पढ़ा होगा तो वे जानता होगा कि राजा अशोक जब इस भारतवर्ष के राजा हुआ करते थे, उनकी राजधानी पाटलिपुत्र हुआ करती थी। और राजा अशोक का समय कब था? भगवान बुद्ध से लगभग 250 साल बाद। तो भगवान बुद्ध ने पहले ही एक घोषणा कर दी थी, एक भविष्यवाणी कर दी थी कि इस, इस स्थान पे, ये जो पाटली गांव के आसपास जो ये शहर का निर्माण हो रहा है, जिसको पाटलिपुत्र के नाम से संबोधित किया गया, ये बहुत बड़ा केंद्र होगा अध्यात्म का, बहुत बड़ा केंद्र होगा व्यापार का। और ये सत्य साबित होती है जब हम भारत का प्राचीन इतिहास पढ़ते हैं। और इसके अलावा ये अब हम हमारी पुरानी बात पे लौट के आते हैं। तो तथागत बुद्ध इसके बाद ये कहते हैं आनंद से, ये जो पाटलिपुत्र शहर है इसको तीन बातों का खतरा या जोखिम उठाना पड़ सकता है। मतलब ये जो तीन, ये जो शहर है इसको तीन बातों से हमेशा खतरा रहेगा। एक है अग्नि, दूसरा है जल और तीसरा है कलहा। तो जल इसीलिए क्योंकि वहीं से ही पाटलिपुत्र के बगल से ही बहुत बड़ी नदी गुजरती है। अगर कोई व्यक्ति आज पटना जाए तो पटना के आसपास में ही एक पाटलिपुत्र करके भी एक छोटा सा जगह का भी निर्माण हो रहा है, तो वहाँ पे जाके देख सकता है। ये सारे आर्कियोलॉजिकल एविडेंस हैं। और जल के अलावा अग्नि भी बुद्ध एक बातों में गिनाते हैं जो कारण बन सकता है इस पाटलिपुत्र के खतरे के लिए। और तीसरा जो बात होती है, जो तीसरा बिंदु होता है, जो खतरा होता है, वो है कलहा। तो कलहा तो हमेशा रहती ही है जब ये केंद्र है, ये राजधानी है इतने बड़े भारतवर्ष की, तो यहाँ पे कलहा होने की संभावना इसीलिए है क्योंकि बगल देश के जब राजा इसमें घुसपैठ करेंगे तो सबसे पहले राजधानी पे ही अटैक करने का प्रयास करेंगे। तो इन तीन बातों को तथागत बुद्ध ने अपने इस देशना के दौरान आनंद से कहा।
अब इस घटना के बाद तथागत बुद्ध को ये जो दो मंत्री हैं, सुनीध और वत्सकार, इन्होंने अपने पास अगले दिन भोजन के लिए आमंत्रित किया। जब भोजन पे आमंत्रणा दी तो तथागत बुद्ध ने स्वीकार किया और अगले दिन इनके पास भोजन करने आए। भोजन होने के बाद तथागत बुद्ध ने इस प्रकार से इन दोनों को आशीर्वाद दिया और तथागत कहते हैं इस इन दोनों मंत्रियों से, जहाँ पे एक बुद्धिमान व्यक्ति अपना निवास बनाता है, वे वहाँ के आसपास में रह रहे साधुओं को हमेशा भोजन करवाता है, दान देता है भोजन का, और साथ ही स्थानीय देवताओं को भी भोजन अर्पण करता है, अर्पित करता है। इस प्रकार से जब वे उस साधु का और स्थानीय देवताओं का सम्मान करता है तो ये किया हुआ कर्म नाना प्रकार से उसे लौट के आता है और उसे खूब सारा बदले में सम्मान मिलता है, उसकी प्रसिद्धि फैलती है और देवताएं उससे हमेशा खुश रहते हैं। इसी वजह से वो हमेशा शुभ बातों का समाचार पाता है। उसे देवता इस प्रकार प्रेम देते हैं जैसे एक माँ अपने बच्चे को प्रेम करती है। और तथागत बुद्ध ने इतना अच्छा उनको आशीर्वाद दिया। आशीर्वाद देके अब वहाँ से तथागत बुद्ध अपने भिक्षु संघ के साथ उठकर निकल आते हैं। तो पाटली गांव से जब तथागत अभी निकलकर आगे बढ़ रहे थे तो ये जो शहर का निर्माण चल रहा था, है ना, इसकी एक सीमा बना के रखी गई थी और इस सीमा के अन, आ, हर दिशा में द्वार बनवाए गए थे। तो ये जो मंत्री थे सुनीद और वत्सकार, इन्होंने आपस में ये निर्णय किया कि जिस किसी द्वार से तथागत बुद्ध और अपने संघ के साथ बाहर जाएंगे उस द्वार का नाम हम तथागत बुद्ध के नाम से रखेंगे। तो जिस द्वार से तथागत बुद्ध और उनका भिक्षु संघ बाहर गया उस द्वार का नाम इन दोनों मंत्रियों ने गौतम द्वार करके रखा। और फिर उन्होंने कहा, जिस किसी दिशा से तथागत बुद्ध नदी को पार करके जाएंगे उस दिशा का भी नाम हम नामकरण करेंगे। और फिर ऐसे हुआ, उस समय काफ़ी बरसात थी और पानी भर भर के बह रहा था नदी से, तो कोई नाव चलने की संभावना नहीं थी। तो तथागत बुद्ध अपने भिक्षु संघ सहित एक जगह से दूसरी जगह अंतर्धाम होके वहाँ उस तरफ पहुँच जाते हैं। तो ये थी घटना पाटली गांव में हुई। अब पाटली गांव से तथागत बुद्ध निकल के आते हैं कोटी गांव की ओर, आगे बढ़ते हैं कोटी गांव की ओर और आनंद से कहते हैं, आनंद चलो हम कोटी गांव चलते हैं। कोटी गांव पहुंच के तथागत बुद्ध ने वहां पर रह रहे भिक्षुओं को चार आर्य सत्य की देशना दी और चार आर्य सत्य की देशना देने के बाद कहा कि ये जो चार आर्य सत्य की खोज जब तक मैंने नहीं की तब तक मैं इस भव चक्र में बार बार संसरण कर रहा था। अब क्योंकि ये खोज कर दी गई तो मेरा भव चक्र समाप्त हो गया। और भिक्षुओं को आदेश देते हैं, भिक्षु तुम भी इसी प्रकार इस चार आर्य सत्य का बार बार दर्शन करते रहो ताकि तुम लोगों का भी भव चक्र समाप्त हो जाए। और जब तक तथागत बुद्ध कुछ और दिनों तक कोटी गांव में थे तब तक तथागत बुद्ध ने उन भिक्षुओं को नाना प्रकार से शील समाधि प्रज्ञा पे देशना दी। तो दर्शकों, आज के लिए इतना ही। बाकी की घटनाओं की चर्चा हम आने वाले एपिसोड में करेंगे। तब तक के लिए नमो बुद्धाय, मंगल हो। भवतु सब मंगलम, भवतु सब मंगलम, भवतु सब मंगलम। सबका भला हो, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो। सुखी हो, सुखी हो, सुखी हो।
भंते जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस महत्वपूर्ण और रोचक जानकारी हमारे दर्शकों को देने के लिए। साथियों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में इतना ही। अब समय हो चुका है आज के कार्यक्रम को यहीं विश्राम देने का, लेकिन उससे पूर्व आपको बताते चलें, आपके मन में किसी तरह के प्रश्न हो, कोई जिज्ञासाएं हो या कोई सुझाव आप हमें देना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine six three nine zero one zero one zero nine. आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है Subharti Buddha at the rate of Gmail dot com. तो आशा करते हैं आप अपने प्रश्न हमसे पूछते रहेंगे, अपने सुझाव भी हमें देते रहेंगे और हमारा मार्गदर्शन करते रहेंगे। तब तक मैं डॉक्टर सीमा शर्मा भंते कुशल सुमन जी के साथ विदा लेती हूँ। कल इसी समय आपके सामने फिर उपस्थित होंगे। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।